गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। कैसे हैं दोस्तों आप लोग, क्या हाल चाल है? मैं रंजीत तिवारी बिहार अड्डा 24 के प्लेटफॉर्म से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों सुप्रभात और नवरात्रि का त्यौहार चल रहा है, आप सभी को काफ़ी काफ़ी बहुत बहुत शुभकामना। माता रानी की आशीर्वाद हम सब पर बनी रहे। तो कैसे चलो हम लोग भाई आज क्या करने वाले हैं, जैसा कि हम लोग लास्ट क्लास में आप लोगों को बताए थे कि कैसे करेंगे मैप के through study, study with map. Geography के सवाल बहुत अजीब गरीब तरीके से पूछे जा सकते हैं कभी-कभी, जो कि वन लाइनर में चाहे किताब में आपको नहीं मिल पाते हैं। तो अब उस सवाल का जवाब जो है कैसे कर सकते हैं, तो उस सवाल का जवाब आप मैप के थ्रू अध्ययन जब तक नहीं करेंगे तब तक वो सवाल आपसे नहीं पकड़ाएंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कैसे करेंगे स्टडी विथ मैप। अच्छा, अड्डा 24/7 का ऐप आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो। और ये मैप, ये जो ऐप जो है प्रीमियम स्टडी मटेरियल, जॉब जो भी वैकेंसी आएगी वो आप तक पहुंचाएगा उसका खबर, करंट अफेयर्स डेली बेसिस पे quiz, subject wise quiz, power capsule, ये सारे तमाम बहुत सारे फायदे हैं। इस एप्लीकेशन को ज़रूर आप लोग जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए सभी लोगों का स्वागत है। गुड मॉर्निंग क्लास है आज, बिल्कुल है। गुड मॉर्निंग ऋषभ सोनी। चलिए देखिए कैसे हम लोग मैप के थ्रू स्टडी करेंगे। हम लोग कुछ सीधे पहले आ जाते हैं। हाँ, जैसे कि हम लोगों ने बात किया था, एक बार भारत के इस पे नज़र डाल दीजिए, किस पे भैया, सारे स्टेट पे। तो ये जम्मू कश्मीर, अब जम्मू कश्मीर में जो है ना, अब इधर से ऐसे तो लद्दाख बन गया है, तो पुरानी मैप है थोड़ी, है ना। जम्मू कश्मीर यहाँ पे और लद्दाख लेह यहाँ पर, फिर हिमाचल प्रदेश जस्ट नीचे, इधर से पंजाब, और जम्मू कश्मीर से उत्तराखंड का क्या बॉर्डर लगता है, सवाल पूछ सकता है। अगर सवाल पूछ ले कि जम्मू कश्मीर या लेह लद्दाख का सीमा निम्न, जम्मू कश्मीर का सीमा निम्न में किसके साथ नहीं लगता, क्वेश्चन। जम्मू जे एंड के की सीमा किस राज्य के साथ लगती है? पहला ऑप्शन दे देगा, पहला ऑप्शन ए दे देगा कि भैया क्या पंजाब, ऑप्शन बी दे देगा, ऑप्शन बी दे देगा हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन सी दे देगा उत्तराखंड, ऑप्शन डी दे देगा नन। देखिए क्वेश्चन कैसे बन सकता है, जम्मू और कश्मीर की सीमा किस राज्य के साथ नहीं लगती है, मान लेते क्वेश्चन ऐसे पूछ देगा। कैसे मैप से क्वेश्चन बनेगा वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। Good morning Chandan Chatterjee ji, good morning, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन पूछ लेगा। अब ये क्वेश्चन आप रट के तो नहीं आंसर कर सकते हैं, ये क्वेश्चन का आंसर करने के लिए इस तरह का मैप होना चाहिए। देखिए जम्मू कश्मीर का जो है किसके साथ लग रहा है, पंजाब के साथ बॉर्डर यहाँ से लग रहा है। हिमाचल प्रदेश के तो अच्छा खास बॉर्डर लग रहा है, लेकिन आप उत्तराखंड के साथ देख लीजिए बिल्कुल बॉर्डर नहीं लग रहा है। हिमाचल प्रदेश और हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के बीच है ना, हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड के बीच में आ जाता है, तो बॉर्डर इस तरह से बिल्कुल नहीं लग रहा है। पहली बात तो ये मैप के थ्रू आप देख सकते हैं, ठीक है। इसी मैप से और दूसरा सवाल क्या बनाया जा सकता है देख लीजिए। अगर पूछ ले कि क्या पूछ ले, क्वेश्चन इधर ही देख लीजिएगा, उत्तराखंड का सीमा, क्वेश्चन पूछ ले उत्तराखंड की सीमा लगती है, उत्तराखंड की सीमा लगती है किसके साथ लगती है भैया? अब अगर दे दे इसी प्रकार पलट के क्वेश्चन दे दे, है ना, जे एंड के, है ना, बी नंबर में आपको दे दे कि भैया हिमाचल प्रदेश, सी नंबर में दे दे पंजाब, और डी नंबर में दे दे भाई नन। अब मुझे ये बताइए, अब मुझे ये बता दीजिए कि भैया किसके साथ नहीं लगती है उत्तराखंड की सीमा? भैया बताओ, हिमाचल प्रदेश के साथ तो लग ही रहा है, पंजाब के साथ, पंजाब के साथ नहीं लग रहा है, जम्मू कश्मीर के साथ नहीं लग रहा है, और नन के जगह यहाँ पर ऑप्शन दे सकता है ए एंड बी बोथ, ऐसा दे सकता है, है ना, ए और बी बोथ, बी और सी बोथ, है ना, तो ए और सी वाला अब बता लीजिए। तो जम्मू कश्मीर और जम्मू कश्मीर के साथ भी नहीं लग रहा बॉर्डर, और पंजाब के साथ भी नहीं लग रहा बॉर्डर। तो अगर फिर बात करते हैं कि उत्तराखंड की सीमा लगती किसके साथ है भैया, तो मुख्य रूप से हिमाचल प्रदेश के साथ लग रही है और उत्तर प्रदेश के साथ लग रही है। किसके साथ? तो हिमाचल प्रदेश के साथ एंड यूपी के साथ बॉर्डर किसका लग रहा? उत्तराखंड की, ठीक है, मुख्य रूप से। अच्छा, अब अगर सवाल पूछ दे, अब सवाल ये पूछ दे दिल्ली एनसीआर किस राज्य में स्थित है, कहाँ कहाँ स्थित है, तो कहाँ कहाँ स्थित है दिल्ली एनसीआर? एक तो आपका हरियाणा के आसपास के इलाका में है, और दिल्ली जो है ना में यूपी नोएडा वोएडा ये सब के इलाका में थोड़ा आसपास में है। तो दिल्ली किस दो राज्यों के साथ है, मतलब यूनियन टेरिटोरी है, और किस देश दो राज्यों के बीच है, तो दो राज्यों के बीच हरियाणा और दिल्ली, किसके बीच? तो हरियाणा एंड दिल्ली। देखिए इस तरह के सवाल बन सकते हैं। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। एक बार लाइक और शेयर करना यार, है ना। अच्छा एक बार मैप आपको दिख रहा है कि जूम करने की जरूरत है मैप? ठीक है, दिख रहा है, दिखता होगा आई थिंक, है ना, दिख रहा है।
अच्छा जूम किया जा सकता है, आप लोग को ज़रूरत होगा तो बोलिएगा, जूम किया जा सकता है, ठीक है, देख लीजिए। तो यहाँ पर क्या बात की है, दिल्ली किसके किसके बीच, तो हरियाणा और यूपी ओनली, ध्यान रखिएगा। अच्छा यही पूछ ले आपसे कि हरियाणा जो है किन राज्यों के बीच है, हरियाणा कितने राज्यों से संलग्न है, तो हरियाणा का बॉर्डर किसके किसके साथ लग सकता है, तो हरियाणा का बॉर्डर एक तो आपका पंजाब से पूरा बॉर्डर लगता है, अलग ही हुआ है इसी से, ठीक है ना, पंजाब से पूरा बॉर्डर लग रहा है, हिमाचल से भी लग रहा है इसका बॉर्डर, हिमाचल से भी लग रहा है। दूसरी बात है कि इधर राजस्थान से पूरा बॉर्डर लगता है और यूपी से पूरा बॉर्डर लगता है, एक यूनियन टेरिटरी दिल्ली से भी लगता है, न्यू दिल्ली से ये लग रहा है। और जो है ये तो हो गया, फिर उत्तराखंड से यहाँ थोड़ा टच में दिख रहा है हल्का सा, पता नहीं कॉर्नर कोई जगह पे है क्या, ठीक है। तो ये चार तो स्टेट आप सीधे सीधे चार ध्यान में रखिएगा, हरियाणा के बॉर्डर इसके साथ लग रहा है, विजिबल है ना, ओके अब ठीक है। चलिए अब आ जाइए, अब बात कर लेते हैं, क्वेश्चन कभी कभी पूछा है कि उत्तराखंड की सॉरी यूपी की बॉर्डर किसके किसके साथ लगता है, सबसे ज्यादा किसके किसके साथ लग रहा है। तो यूपी की बॉर्डर देख लीजिए जिससे अलग हुआ है, उत्तराखंड से तो लगेगा ही लगेगा, है ना, इधर हरियाणा से लग रहा है, दिल्ली एनसीआर से लग रहा है, तीन हो गए, है ना, इधर आपके राजस्थान से लग रहा है, चार हो गया, इधर एमपी से लग रहा है, पाँच हो गया, है ना, इधर आपका जो है छत्तीसगढ़ से लग रहा है, सात हो गया, और झारखंड से लग रहा आठ हो गया, और बिहार से लग रहा नौ हो गया। देखिए तो क्या हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हो गया, आठ, ठीक है। ये आठ स्टेट से बॉर्डर लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है, सीधे सीधे बॉर्डर लग रहा है। तो ये आप देख सकते हैं किसका बॉर्डर किससे लग रहा है भैया, तो यूपी का बॉर्डर इन आठ स्टेट से लगता है, ठीक है। चलिए एक यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पे इस मैप के थ्रू दिख रहा है कि भैया बहुत नज़दीक है, बिल्कुल पॉइंट वाइज बॉर्डर जो है ना हिमाचल प्रदेश के साथ दिख रहा है ऐसा। चलिए अब बिहार के साथ अगर देखिएगा तो बिहार के साथ कितने स्टेट के बॉर्डर लग रहे हैं, बिहार के साथ देखिए मात्र तीन, एक तो आपका हो गया यूपी, दूसरा हो गया झारखंड और तीसरा हो गया इधर बंगाल। ये, और इसका बॉर्डर इंटरनेशनल बॉर्डर है, यानी कि नेपाल के साथ लगता है, नेपाल के साथ इसका बॉर्डर लगता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद आ जाइए, अब उसके बाद आ जाइए इधर से, ठीक है। अब यहाँ पर अगर पूछ ले कि सिक्किम है यहाँ पर एक, है ना, सिक्किम एक स्टेट है, पैंतीसवें थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा और थर्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा। तो ये सिक्किम का किसके साथ लगता है, तो बंगाल के साथ, सिक्किम का बंगाल के साथ, सीधे सिर्फ एक कंट्री के साथ, बंगाल के साथ लग रहा है। और किसी के साथ लग रहा है क्या? और किसी के साथ नहीं लग रहा है। इसी तरह से आप जाइएगा तो यहाँ पर आप देखिएगा कि ये भूटान के साथ बॉर्डर लगने वाले कौन कौन से कंट्री है। तो एक तो सिक्किम हमारा लग रहा है, दूसरा बंगाल हमारा लग रहा है, और तीसरा आसाम लग रहा है, और इधर अरुणाचल प्रदेश लग रहा है। भूटान के साथ कौन कौन? सिक्किम, बंगाल, आसाम, अरुणाचल प्रदेश। चार बॉर्डर, चार स्टेट का बॉर्डर हमारा किसके साथ लगता है? तो चार स्टेट का बॉर्डर हमारा लगता है किसके साथ? तो सोच लीजिए भूटान के साथ। अब यहीं पे बात कर लेते हैं, मेघालय एक स्टेट है, पूछेगा भाई मेघालय का सीमा, मेघालय की सीमा किस राज्य के साथ लगती है, किस राज्य के साथ लगती है? ठीक है, तो मेघालय की सीमा किस राज्य के साथ लगती है? तो ये राज्य कौन कौन है? एकमात्र असम राज्य के साथ है ना, तीनों तरफ से। और एक इंटरनेशनल बॉर्डर किसके साथ है इसका? तो बांग्लादेश के साथ है। किसके साथ है? तो बांग्लादेश के साथ इसका बॉर्डर है। ठीक है, किसके साथ है? तो बांग्लादेश के। एक बार कमेंट करके आप लोग बताइए समझ में आ रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, है ना? ठीक है, क्वेश्चन इससे बहुत बन सकते हैं, अपने हिसाब से बहुत बन सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देख लीजिए, थोड़ा सा और बड़ा करते हैं, है ना। यहाँ अगर पूछ ले आपसे, यहाँ पूछ ले कि भैया इसी प्रकार त्रिपुरा का सीमा किसके किसके साथ लगता है? त्रिपुरा का, तो त्रिपुरा के दो ही के साथ, एक असम के साथ लग रहा है और दूसरा मिजोरम के साथ लग रहा है। तो असम और मिजोरम के साथ लग रहा है, और बाकी तीनों ओर से क्या है? बांग्लादेश है, बांग्लादेश तीनों ओर से। ठीक है, इसी प्रकार अगर नॉर्थ ईस्ट में आपसे पूछ ले, नॉर्थ ईस्ट का अगर पूछ ले तो क्या पूछा जा सकता है भैया कि बताओ आप मिजोरम का बॉर्डर किसके किसके साथ लगता है, जो सबसे लास्ट टिप तक यही जाता है अराकान योमा को, तो इसके साथ एक तो त्रिपुरा लग रहा है यहाँ पे, दूसरा आपका आसाम लग रहा है, तीसरा आपका मणिपुर लग रहा है। तो अब ये तीन राज्य हमारे लग रहे हैं और इधर से म्यांमार लग रहा है। कौन लग रहा है? तो इस इधर से म्यांमार का बॉर्डर आपका लगता है और इधर बांग्लादेश। ठीक है, तो ये बातें आप लोग ध्यान रखिएगा। अब अगर इसी प्रकार पूछ ले कि मणिपुर का सीमा किसके किसके साथ लगता है, तो मणिपुर का सीमा किसके किसके साथ लगता है भाई? तो एक तो आपका इधर से मिजोरम का लगता है, ये इधर असम का लगता है, ये इधर नागालैंड का। तो नागालैंड, असम और मिजोरम, ये तीन राज्यों की सीमा लगता है किसके साथ? तो मणिपुर के साथ। सवाल बनेगा तो आंसर दे लेंगे। ठीक है, अगर पूछा जाए क्वेश्चन, इससे मैं बनाकर दिखा रहा हूं आपको, है ना। निम्न में से, निम्न में, निम्न से किसके साथ किसके साथ मिजोरम की सीमा नहीं लगती? मिजोरम की सीमा नहीं लगती। ऑप्शन नंबर ए आपको दे देगा त्रिपुरा, ऑप्शन नंबर बी आपको दे देगा, ऑप्शन नंबर बी दे देगा असम, असम, ऑप्शन नंबर सी दे देगा मणिपुर, और ऑप्शन नंबर डी दे देगा मेघालय। अब बताओ किसके साथ नहीं लग रहा, आंसर दीजिए। ये चार क्वेश्चन मैंने बताया, किसके साथ सीमा नहीं लग रहा है बताएंगे? अशोक, प्रिंस, सोनी, चंदन, ओपी, ऋषभ, मेरी आवाज आ रही है अब तक? किसके साथ नहीं लग रहे बताओ? इतनी बड़ी गलती कर रहे हैं आप लोग। सामने सब कुछ बना कर दिखा रहा हूँ, उसके बाद भी बोल रहे हैं ऐसा। किसके साथ नहीं लग रही? सामने बनाकर दिखा रहा हूँ फिर भी। किसके साथ बॉर्डर नहीं लग रही है? किसकी? मिजोरम की, त्रिपुरा की, असम, मणिपुर, मेघालय, किसके साथ बॉर्डर नहीं लग रहा है मिजोरम की? बिल्कुल सही है, मेघालय के साथ बॉर्डर नहीं लग रहा है यहाँ पर स्पष्ट। अच्छा, यही चीज अगर मैप सामने है तब, मैप नहीं रहे तो कैसे होगा? तो भाई इस तरह का प्रैक्टिस पहले आपको कर लेना पड़ेगा। प्रिंस कुमार ए आंसर दे रहे, भाई क्या है यार, सामने त्रिपुरा है, इससे साथ तो बॉर्डर लग ही रहा है मिजोरम का, असम के साथ तो बॉर्डर लग ही रहा है, मणिपुर के साथ लग ही रहा है, मेघालय ना दूर है, तो डी ना ऑप्शन होना चाहिए आपका। चलिए अब अगर जो है क्वेश्चन यहीं से पूछ ले, यहीं से क्वेश्चन पूछ ले कि अरुणाचल को ऑप्शन देख के बताइएगा, है ना, देखने का छूट दे रहे हैं आपको। अरुणाचल प्रदेश के सीमा लगती है, अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है किसके किसके साथ भैया? Option A Assam, option B, option B Nagaland, option C मणिपुर और ऑप्शन डी मेघालय। बताइए किसके किसके साथ बॉर्डर लगती है सीमा? प्रैक्टिस करते याद करना पड़ेगा। याद नहीं करना है, मैं तो बोल रहा हूं आपको याद नहीं करना है, आपको सिर्फ प्रैक्टिस करना है। मैप वर्क में सिर्फ प्रैक्टिस कर लीजिए, मैथ की तरह, जैसे मैथ प्रैक्टिस करते हैं ना उसी प्रकार से। किसके किसके साथ बॉर्डर लगता है अरुणाचल प्रदेश का? अच्छा बिल्कुल सही है, आसाम के साथ तो एक लंबा बॉर्डर लग रहा है, लेकिन क्या नागालैंड के साथ नहीं लग रहा है? तो आपका आंसर होना चाहिए A and B both, A plus B दोनों के साथ बॉर्डर लगना चाहिए। तो अरुणाचल प्रदेश का दो के साथ लग रहा है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? लाइक शेयर करेंगे एक बार, क्या लाइक शेयर कर दीजिए। तो ठीक है, ये हो गया। अब आ जाइए थोड़ा दूसरे और क्वेश्चन को बदल लेते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन को बदल लेते हैं। क्वेश्चन यहीं पे यही कर देते हैं, मणिपुर की सीमा लगती है। चलिए मैं ऑप्शन नहीं देते हैं, आप लिख के बताओ मणिपुर की सीमा किस किसके साथ लगती है। अगर नहीं विजिबल है तो बोलिएगा, मैं और जूम करूंगा, लेकिन आपको यह बताना है कि मणिपुर की सीमा किसके किसके साथ लगती है। जल्दी बताइए। हाँ, मणिपुर की सीमा आसाम के साथ, मिजोरम के साथ। आंसू ठीक बोल रहे, और एक और एक स्टेट के साथ लग रहा है। ये आसाम के साथ तो लग ही रहा है, मिजोरम के साथ भी लग रहा है मणिपुर का, नागालैंड के भी साथ लग रहा है ना। नागालैंड के साथ नहीं लग रहा है क्या? लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है। चलिए इसी प्रकार हम नागालैंड का पूछ ले रहे हैं। बताओ नागालैंड की सीमा लगती है किस राज्य के साथ? नॉर्थ ईस्ट में ज्यादा कंफ्यूज बच्चे रहते हैं, इसलिए मैं इसको करवा रहा हूं। बिल्कुल हाँ। अब नागालैंड की सीमा किसके किसके साथ लगवाएंगे बताइए? अगर सीमा विवाद होगा नागालैंड का तो किसके किसके साथ हो सकता है राज्य के स्तर पे बताइए? तो यहाँ पर नागालैंड के साथ कौन कौन है भैया? नीचे मणिपुर है, बगल में असम है, ऊपर में अरुणाचल प्रदेश है, यही है ना? कोई दिक्कत तो नहीं? कोई दिक्कत नहीं है ना। मेघालय का पूछेगा तो सिर्फ और सिर्फ असम के साथ लग रहा है, ठीक है। त्रिपुरा का दो स्टेट के साथ लग रहा है, मणिपुर का तीन स्टेट के साथ लग रहा है, मिजोरम का भी तीन स्टेट के साथ लग रहा है, नागालैंड का भी तीन स्टेट के साथ लग रहा है। मतलब इधर जो है, इधर इधर का जो तीन स्टेट है, ये तीनों स्टेट सबका तीन तीन के साथ बॉर्डर लग रहा है, सबका तीन तीन के साथ। अच्छा, अब मेरा सवाल ये क्वेश्चन आता है, अगला सवाल है कि आप बताइए कि म्यांमार के साथ हमारे कितने राज्य की सीमा साझा होती है?
म्यांमार के साथ कितने राज्यों की सीमा साझा होती है? म्यांमार के साथ कितने राज्यों की सीमा साझा होती है, जल्दी बताइए। स्टेट का नाम लिख के बताना है आपको। सबसे ऊपर से देखना चालू कीजिए। अरुणाचल प्रदेश का सीमा म्यांमार के साथ लग रहा है एक, नागालैंड का सीमा लग रहा है दो, एक दो, मणिपुर का लग रहा है तीन, मिजोरम का लग रहा है चार। चार राज्यों की सीमा जो है किसके साथ लगती है? तो म्यांमार के साथ लगती है। अगला क्वेश्चन, बांग्लादेश के साथ कितने राज्यों की सीमा साझा होती है, जल्दी बताएंगे। बांग्लादेश के साथ। म्यांमार का है नहीं दिख रहा रे कोई पागल, ये म्यांमार है, इस साइड में म्यांमार है। मतलब बहुत बेसिक से करवाने की जरूरत है। इधर म्यांमार है, वर्ल्ड का मैप अभी दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो इधर म्यांमार है। बांग्लादेश के साथ कितने की सीमा लगती है बताइए। ये बांग्लादेश है, ये बांग्लादेश है, ये वाला इलाका। तो कि कौन कौन, एक तो सबसे पहले इधर बंगाल का बॉर्डर लगता है, ठीक है, यहाँ तक बंगाल का बॉर्डर। फिर इधर आसाम का बॉर्डर भी लगता है, दो हो गया, एक दो। मेघालय का लगता है, तीन हो गया, है ना। इधर भी असम ही है, और इधर त्रिपुरा का लगता है, चार हो गया। समझ रहे हैं? चलिए अब बात कर लेते हैं, इधर तो हो गया आपका, है ना, त्रिपुरा मिजोरम भी, ठीक है। अब इधर आ जाइए। अब अगर पूछ ले बंगाल का बॉर्डर किसके किसके साथ लगता है भाई, बंगाल उधर नॉर्थ ईस्ट हो गया, अब बंगाल में आ जाइए। तो बंगाल का सीमा किसके किसके साथ लगती है, तो एक तो आपके असम के साथ लग रही है नंबर वन, दूसरा यहाँ सिक्किम के साथ लग रही है नंबर टू, तीसरा आपके बॉर्डर बिहार के साथ लग रहा है नंबर थ्री, है ना, झारखंड के साथ लग रहा है नंबर चार, और उड़ीसा के साथ लग रहा है नंबर पाँच। तो जब वेस्ट बंगाल का पांच राज्यों के साथ सीमा लगता है, ठीक है।
समझ रहे हैं? चलिए अब आ जाइए इधर, अब इधर आ जाइए। ये तो हो गया नॉर्थ ईस्ट वाली बात। इधर उड़ीसा की बात कर लीजिए तो उड़ीसा का एक तो वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, ठीक है, छत्तीसगढ़ के बाद आंध्र प्रदेश के साथ लंबा सीमा लगता है, ठीक है, ये सारी लंबी सीमा लगती है। तो ये इस तरह के सवाल आपको, ठीक है, ये ये इस तरह के सवाल आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। चलिए अब कुछ जो है ये तो कर लिए, इस तरह से सारे का हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, एक एक दिन में करेंगे, एक साथ नहीं करेंगे। हाँ, कुछ हम लोग जो है वर्ल्ड की ज्योग्राफी का कर लेते हैं थोड़ा सा। वर्ल्ड की ज्योग्राफी में अगर पूछेगा, है ना, इंडियन और वर्ल्ड दोनों करेंगे बीच बीच में दस पंद्रह मिनट करके। जैसे आज इंडिया का किए ना, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा करके मैप पर खड़बड़ा के करने वाली चीज़ नहीं है, एक कमांड आ जाएगा धीरे धीरे आपका। ये सारे पे मैप पर कराऊंगा जितना आपको दिख रहा है, है ना। पेरिंज, है ना, पेरिनीज, पेरिनीज कहाँ पे है? Europe. Mountain range, mountain range का मतलब माउंटेन पर्वत श्रृंखला की बात करते हैं। ये पर्वत क्या पर्वत श्रृंखला है, पर्वत श्रृंखला, पर्वत श्रृंखला मतलब कई पर्वतों का, कई पहाड़ियों का समूह को पर्वत श्रृंखला बोलते हैं। पेरिनीज कहाँ पे है भैया? यूरोप। आल्प्स भी कहाँ पे है? ये भी यूरोप में है, फ्रांस के पास है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। रॉकी माउंटेन कहाँ पे है? तो ये आपका, आपका मतलब कि नॉर्थ अमेरिका में है। सियरा निवेदा भी इसी का एक्सटेंशन यहाँ पे है। सियरा निवेदा भी कहाँ पे है? तो वो भी जो है कहाँ पे है आपके, कहाँ पे है? तो नॉर्थ अमेरिका में है, ठीक है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ठीक है, चलिए पहले आप जो है एशिया यूरोप का देख लीजिए। यूरोप में पेरिनीज, आल्प्स और यूराल जो है एशिया और यूरोप को अलग करता है। यहाँ पर यूरोप है ना। टिएन शान जो है एशिया में है, ये चाइना के पास है, चाइना। और हिमालय आपका कहाँ पे है? हिमालय इंडिया में है। तो क्वेश्चन यहाँ पर दे देगा या यहाँ पे अगर क्वेश्चन दे देगा कि यहाँ पे कौन सा पर्वत श्रेणी जो है, कौन सा पर्वत श्रेणी जो एशिया में नहीं है, और ऑप्शन दे देगा एक यूराल, ऑप्शन दे देगा बी टिएन शान, ऑप्शन दे देगा सी आल्प्स, है ना, ऑप्शन दे देगा डी हिमालय। अब बताओ कौन सा पर्वत श्रेणी, पर्वत श्रेणी जो एशिया में नहीं है? गुड मॉर्निंग, एशिया में नहीं है, क्या होगा वो बताइए।
तो यहाँ पर आप सीधे टिक कर सकते हैं, क्योंकि आपने पढ़ा है कि अभी पढ़ा है कि आल्प्स कहाँ पे है, तो यूरोप में है। आल्प्स कहाँ है? यूरोप में। तो इस तरह के सवाल बनेंगे आपके, इस तरह के सवाल बनेंगे, आपको इसके लिए तैयार रहना पड़ेगा, ठीक है। ये हो गया। फिर अगर बोला जाए, इसी में आगे बढ़ते हैं, इसी में आगे बढ़ते हैं, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये कहाँ है भाई ग्रेट डिवाइडिंग रेंज? तो ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ ग्रेट डिवाइडिंग रेंज? तो ये है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो है अफ्रीकन है रेवरिन, अच्छा ये थोड़ा सा धुंधला हो रहा है, यहाँ पर देख लीजिए, ये वाला एटलस माउंटेन यहाँ पे है, दिख रहा है एटलस, एटलस माउंटेन यहाँ पे है। फिर अगर बात कर लिया जाए, है ना, आपका ये पूरा है एंडीज, है ना, एंडीज साउथ अमेरिका में है, है ना। और अपलेशियन यहाँ पे दिख रहा है, अपलेशियन माउंटेन देखिएगा, अपलेशियन में और आल्प्स में, अपलेशियन और आल्प्स में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, आल्प्स और अपलेशियन एक ही जैसा लगता है। तो उसमें आप याद रखिएगा नॉर्थ अमेरिका ये एक नाम है, ठीक है, ये लंबा है, और यूरोप ये नाम है, यूरोप छोटा है और आल्प्स नाम भी छोटा है, तो छोटा वाला छोटे के पास। अपलेशियन क्या है, बड़ा है, और नॉर्थ अमेरिका भी बड़ा है, तो बड़ा वाला बड़े के साथ। ऐसे आल्प्स अपलेशियन में बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं, सर यूरोप में है कि अमेरिका में है, ऐसा सोचते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, समझ में आ रही है। फिर उसके बाद आ जाइए रॉकी माउंटेन, रॉकी माउंटेन ये है रॉकी, ये रॉकी माउंटेन, और रॉकी माउंटेन में यहाँ पे है सियरा निवेदा, यहाँ सियरा निवेदा है, ये रॉकी माउंटेन है पूरे नॉर्थ अमेरिका में। अब पेरिनीज जो है आपका यहाँ पर तो देख ही लिए थे। चलिए अब आ जाइए दूसरे में, है ना, देख लीजिए यही माउंटेन का जो है ओरिजिनल जो फोटो दिखाया जा रहा है इस तरह का, इस तरह से। अब आ जाइए इंडिया में अगर बात करते हैं, इंडिया में जो माउंटेन रेंज है ये हिमालय ऐसे ही है ना, हिमालय ऐसे करके ऐसे करके ऐसे है। तो अगर दोनों का बात किए जाएंगे तो यहाँ पे नंगा पर्वत, यहाँ पे इंडिया में अभी पीओके के एरिया में पहुँच, मतलब कि ये है पड़ता है अभी पीओके में कब्जे में है अभी पाकिस्तान का। तो नंगा पर्वत, ये नंगा पर्वत इधर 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 नंगा पर्वत है ना, ये सिंटैक्सियल बॉन्ड बैंड है यहाँ पे, वेस्टर्न सिंटैक्सियल बैंड, और इधर ईस्टर्न सिंटैक्सियल बॉन्ड।
इधर क्या है? ईस्टर्न सिंटेक्सियल बाउंड। तो इसकी बात करते हैं, ये नामचा बरवा यहाँ पे है, यहाँ से यहाँ तक ये जो है ना सीमा है, ये बैंड से लेकर ये बैंड तक जो है, ऐसे हिमालय जब आया था ऐसे करके टकराया है, टकराया है, क्या हुआ, ऐसे करके फोल्ड हो गया, ऐसे करके फोल्ड हुआ है। तो यहाँ पर आपका नंगा पर्वत से लेकर कहाँ से कहाँ तक सीमा कहाँ से है, नंगा पर्वत से लेकर यहाँ पर नामचा बरवा तक, नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक जो है यहीं पे, कहाँ पे है, पर्वतीय श्रृंखला एक सीमा। अब इसी के बीच देखिए इंडस निकल कर जा रहा है, बहुत सारा ब्रह्मपुत्रा यहाँ से निकल कर जा रहा है, वो सब हम लोग करेंगे। मोटा मोटी देखिए कहाँ से कहाँ तक भैया हिमालय रेंज भारत में, तो नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक है यहाँ पर, लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश के पास। अगला जो है बात कर लेते हैं। अब ये तो हम लोग पूरा वहां तक देख लिया, अब छोटा छोटा करके देख लीजिए कैसे कैसे। ये नंगा पर्वत यहाँ पर, और ये अरुणाचल प्रदेश में नामचा बरवा, ये दो बॉर्डर हो गया ईस्ट और वेस्ट का, ईस्ट और वेस्ट का हो गया। अब बीच बीच में क्या क्या है वो देख लीजिए। ये अगर क्वेश्चन पूछ ले, देखिए पहले समझ लीजिए फिर हम क्वेश्चन कैसे बनेगा ये भी बताएंगे। रेंज जो है ना कई बार में, कई बार थर्स्ट हुआ तो रेंज ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके आगे पीछे करके इस तरह से बना है। सबसे ऊपर जो है ये जो है कोई है काराकोरम रेंज, कौन सा है तो काराकोरम रेंज। अब ये काराकोरम रेंज की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो के टू है, जिसको गॉडविन ऑस्टिन भी बोलते हैं। क्या कहते हैं इसको, गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद अगर पूछा जाए आपसे, अगला पूछा जाए कि ये के टू यानी कि काराकोरम रेंज के नीचे उसके बाद कौन सा रेंज है, तो उसके बाद आ जाता है लद्दाख रेंज। कौन सा आ जाता है, लद्दाख रेंज। और उसके बाद आ जाता है, ठीक है, उसके बाद आ जाता है आपका जास्कर रेंज, ये आ गया। उसके नीचे क्या आ गया, जास्कर रेंज। देख लीजिएगा ये क्रम पूछ लेता है, इस रेंज को क्रम में सजाए, north to west, north to south या साउथ टू नॉर्थ। तो ये जास्कर रेंज आ जाता है लद्दाख के नीचे, लद्दाख के नीचे, ठीक है ना। ये सल्टोरो कांगड़ी, सल्टोरो कांगड़ी जो है यहाँ पे, सल्टोरो कांगड़ी माउंटेन है, वैली है, दोनों है यहाँ पे। अब यहाँ उसके नीचे अगर पूछ ले कि उसके पीछे पूछ ले आपका, ध्यान दीजिएगा कि तीन आपने देख लिया, Karakoram range, Ladakh range, Zanskar range देख लिया आपने यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद जो है ना आपका आ जाता है जास्कर रेंज के बाद ग्रेट हिमालयन रेंज, है ना, कामेट माउंटेन यहाँ पे है, ग्रेट हिमालय, ग्रेट हिमालय रेंज पूरा यहाँ से वहां तक गया है। ग्रेट हिमालय रेंज से बात अगर फिर उसके बाद नीचे कीजिएगा इधर तो पीर पंजाल रेंज, ग्रेट हिमालय के बाद लेसर हिमालय की तरफ।
उसके बाद जो है धौलाधर रेंज, पीर पंजाल के बाद धौलाधर रेंज आपके आ जाएंगे, और उसके नीचे आ जाएगा शिवालिक रेंज। तो शिवालिक रेंज यहीं तक नहीं है, ये आगे बढ़ते हुए पूरा जाएगा गंगेटिक मैदान, है ना, इसके बाद बना है। तो क्वेश्चन अगर पूछ ले भैया क्रम से सजाइए, क्रम से सजाइए, तो सबसे ऊपर कौन सा है? तो काराकोरम, काराकोरम रेंज पहला नंबर पे। दूसरा नंबर पे क्या है? लद्दाख। तीसरा नंबर पे क्या है? काराकोरम लद्दाख के बाद जास्कर रेंज, है ना, जास्कर रेंज के फिर उसके बाद नीचे बात करेंगे तो ग्रेट हिमालयन रेंज। पांचवें नंबर पे क्या है? ग्रेट हिमालय के बाद अगर बात कीजिएगा तो इधर जो है आपका पीर पंजाल रेंज। और पीर पंजाल रेंज के बाद नीचे उसके बात करेंगे तो धौलाधर रेंज, है ना, और धौलाधर रेंज के बाद जो है सातवें नंबर पे क्या है? तो शिवालिक रेंज। ठीक है, समझ रहे बात को? ये बेंगलोर, मेघालय, त्रिपुरा, बेंगलोर कहाँ से आ गया आंसू? क्या बात है, सुबह सुबह ले लिए भांगों का। नॉर्थ ईस्ट में बंगलोर कहाँ से आ जाएगा, है ना। हर एक चीज पीने खाने का एक समय होता है। सुबह सुबह उठ के एकदम ब्रश की जगह एकदम नहीं, गलत बात, चलो कोई बात, ठीक है। चलिए तो ये हो गया। अब माउंटेन पे बात कर लीजिए, कैसे कैसे माउंटेन है भाई। यहाँ पे नंगा पर्वत देख लीजिए आप, यहाँ हो गया। सबसे ऊपर में सबसे केटू है, हालांकि हमारे भारत के पार्ट में अभी नहीं पड़ता लेकिन है भारत का ही, ठीक है। उसके बाद काराकोरम रेंज, लद्दाख रेंज देख ही रहे। नीचे आ जाइए, यहाँ पर नीचे आएंगे तो कामेट, उत्तराखंड में कामेट है। नंदा देवी भी आपका उत्तराखंड ही ग्रेट हिमालय का पार्ट ही है। कामेट पर्वत भी ग्रेट हिमालय का ही पार्ट है। और माउंट कैलाश की अगर बात किया जाए ना तो ये भी ग्रेट हिमालय का ही पार्ट है, लेकिन चाइना में पड़ता है, तिब्बत के इलाके में पड़ता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा माउंट कैलाश, ठीक है। और यहाँ पर जो है नंदा देवी के बाद इधर गुरला मंधाता, गुरला मंधाता भी यहाँ पे ग्रेट हिमालय का पार्ट है। धौलागिरी, धौलागिरी जो है ग्रेट हिमालय का पार्ट है लेकिन उत्तराखंड में है। अन्नपूर्णा, अन्नपूर्णा भी ग्रेट हिमालय का पार्ट है लेकिन किसमें है तो उत्तराखंड में है, है ना। मनालू, मनासलू, मनासलू और गणेश, ऐसा मनासलू और गणेश ये दो भी माउंटेन पीक है। उसके बाद जो है गौरी शंकर, ये भी ग्रेट हिमालय का पार्ट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। गौरी शंकर, चोयोयू, चाइनीज नाम लग रहा है, ये उधर चला गया है, है ना, ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक चीज सॉरी करेंगे, ठीक है, देख लीजिए ये जो है ना धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनालू, मनासलू, ये सब नेपाल में पड़ेगा, ध्यान रखिएगा, ये सब कहाँ पड़ेगा, नेपाल में। गुरला मंधाता ये भी नेपाल में पड़ेगा। नंदा देवी और कामेत ये जो है उत्तराखंड में पड़ेगा, ये नेपाल में पड़ेगा, नेपाल और चाइना के बॉर्डर पे। एवरेस्ट ये भी मैंने नेपाल में ही पड़ेगा। मकालू ये भी नेपाल में ही पड़ेगा, ग्रेट हिमालय का ही पार्ट है। कंचनजंगा सिक्किम, कंचनजंगा कहाँ है तो सिक्किम। और इधर आगे बढ़ते ये अरुणाचल प्रदेश में है नामचा बरवा। हाँ मनसालू, बिल्कुल सही है, मनसालू, ठीक है, बहुत सही, बहुत सही, बेहतरीन, ठीक है। चलिए तो ये आप लोगों का जो है ये अब जो है इसके बाद हाँ ठीक है, ये करवा रहे थे। अब अगला, अब फिर से इसी को दूसरा और मैप, कई वैरायटी ऑफ मैप, एक मैप में अगर लगेगा कि भाई थोड़ा कम क्लियर हुआ तो अगला मैप भी देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिएगा, ये सुलेमान रेंज अगर पूछेगा एक पर्वत श्रेणी है सुलेमान रेंज कहाँ है भाई, तो ये पाकिस्तान में, कहाँ है, पाकिस्तान में, ठीक है। किरथर, आपसे फिर पूछेगा किरथर रेंज कहाँ है, तो किरथर रेंज भी अगर क्वेश्चन पूछ लेगा तो ये भी पाकिस्तान में है। ये हिंदू कुश है, ऐसा करके जो है टर्न लेता है इधर से हिंदू कुश, तो हिंदू कुश पर्वत जो है यही पामीर नॉट, पामीर की गांठ है ना, समझिए कि सबसे ऊंचाई भाग वाला ये। उसके बाद जो है हिंदू कुश के बाद इधर आ जाइए काराकोरम रेंज, हमने बात किया अभी तुरंत बात किया। अब काराकोरम रेंज में क्या क्या भैया पीक है, तो एक तो के टू है, के टू है 8611 मीटर, फिर ब्रॉड पीक है 8051, फिर गसे गसेरू बूम सेकंड है और गसेरू बूम फर्स्ट है, दो है यहाँ पे, गसेरू बूम नाम से दो पीक है यहाँ पे काराकोरम रेंज में ही, ठीक है। उसके बाद जो है इधर बात कर लीजिएगा, है ना, ये आपका एक अगला रेंज क्या आ रहा था, अच्छा ये बारालाचा पास, ये बारालाचा पास है। अभी जो है ग्रेट हिमालय का पार्ट जो है, ग्रेट हिमालय उसके बाद वाला है, है ना। अभी हम लोग क्या बात किए थे जस्ट पीछे, जस्ट पीछे क्या बात किए थे बताइए, जस्ट पीछे हम लोग क्या बात किए थे, एक तो आपका काराकोरम रेंज, उसके बाद लद्दाख रेंज, फिर जास्कर रेंज। यहाँ पर भी, यहाँ पर सबका नाम नहीं दिया हुआ लेकिन आप समझ जाइए, है ना। काराकोरम, ओहो, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, और ये जो है ना आपका लद्दाख और जास्कर रेंज के बीच जो है ना यहाँ पर क्या है, बारालाचा पासेस है, बारालाचा पास यहीं पे है। फिर ग्रेटर हिमालय आ जाता है, फिर लिपुलेख पास यहाँ पर देख लीजिए कहाँ पे है, लिपुलेख पास, हिमाचल प्रदेश के पास लिपुलेख, ध्यान रखिए, ठीक है। ये सारे, ये हो गया ग्रेटर हिमालय, उसके नीचे हो गया शिवालिक हिमालय, ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय, फिर शिवालिक हिमालय। अब एक एक करके छोटा छोटा माउंटेन भी दिया हुआ है। ये माउंटेन जैसे कि धौलागिरी अभी बताया मैंने, अन्नपूर्णा, मनासलू, सिसापंगनम, सिस, सिसापंगमा, है ना, छोवायु, एवरेस्ट, लोटसे, मकालू, कंचनजंगा, इधर कंचन कंचनजंगा और इधर नामचा बरवा। तो ये सारे कहाँ, नेपाल रेंज में है, सारा नेपाल पर्वत में, नेपाल पर्वत में, है ना। और यहाँ पर आपको नाथुला दर्रा मिलेगा। ये कहाँ पे है नाथुला दर्रा, देख लीजिए यहाँ पे सिक्किम के बगल में है, ठीक है। अब ब्रह्मपुत्रा रेंज यहाँ पर से घूमकर आती है, यहाँ बोमडीला, यहाँ पर आपका अरुणाचल प्रदेश के पास पासेस है ग्रेट हिमालय में। और गारो खासी जयंतियाँ की पहाड़ियाँ कहाँ पे है, तो आपका मतलब कि कहाँ पे है, मेघालय में, है ना, ये पूर्वांचल, ठीक है। समझ में आ रही है? देखिए मैप वर्क थोड़ा सा थोड़ा सा क्रिटिकल लग सकता है, कई दिन करेंगे। मैं अब ये सीरीज चलाया हूँ, ये अगले जो है ना दस पंद्रह दिन करूँगा मैप के थ्रू जो है ना स्टडी। थोड़ा सा शुरुआत अगर कभी नहीं किए तब तो बिल्कुल बोरिंग लगेगा, थोड़ा दो चार दिन कीजिएगा मज़ा आने लग जाएगा, और दस पंद्रह दिन कर दीजिएगा तो थोड़ा सा मतलब कि पकड़ हो जाएगा। ये वन मंथ अगर ठीक से कर लेंगे तो कमांड हो जाएगा। समय लेता है ये। अब दिन दिन भर थोड़े लगे रहेंगे आप इसमें, आधा एक घंटा की बात करें, आधा घंटा, सवा घंटा, पौन घंटा, बस इतना ही समय देना है, ठीक है। देखिए मैप तो बहुत आया हूँ मैं करवाने के लिए, लेकिन मुझे लगा था इतना करवाऊंगा, लेकिन सब बहुत समझ में आ रहा है। देखिए कितना है, है ना, ये तो है ही, ठीक है। ये सारा अभी ये वाला चल रहा है, इसके बाद है ना देख लीजिए ये पर्वत श्रेणी है, ये है, ये है, अभी एक एक करके बहुत कुछ करवाना है। देख लीजिए साउथ का है ना, नीलगिरी, पालघाट, वायनाड है ना, मुन्नार, मेघा, देवामलाई, सेनकोट्टा, अगस्ता मलाई, उसके बाद जो है काडामाम हिल, पालनी हिल, ये सारा अल्ना मलाई, ये सारा साउथ का भी हम लोग को करना है। तो करना तो बहुत कुछ है, एक क्लास में संभव नहीं है, आपका भी दिमाग हैंग कर जाएगा अगर पहले नहीं किए हैं तो। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। इस क्लास के लिए हम लोग नहीं रहने देते हैं, ठीक है। हाँ, बिहार बिजली विभाग के लिए क्लासेस चल रही है, अगर किसी को ज्वाइन करना है तो आप अभी नवरात्रि का अवसर चल रहा है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर डिटेल में जब हम जहाँ पे पढ़ते हैं, जहाँ हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं, पढ़ सकते हैं। अड्डा 24/7 के साथ जाएंगे, ये सारा कुछ करवाते हैं। देखिए यहाँ पर कुछ दिन करवा रहे हैं, सारा कुछ एप्लीकेशन पे तो होता ही है, थ्योरी के साथ होता है, पीडीएफ मटेरियल, कंटेंट मटेरियल के साथ होगा। तो उसके लिए आपको क्या, India largest vernacular learning platform पे जाइएगा। यहाँ पर जाने के बाद देखिएगा, यहाँ पर ये जो, हाँ, ये जैसे डाउनलोड हो जाए ये लिंक, हाँ, उसके बाद ऑल कोर्सेज में जाएंगे। ऑल कोर्सेज में जाएंगे तो देखिए स्टेट एग्जाम में जाइएगा। स्टेट एग्जाम में जाने के बाद बिहार एग्जाम में, तो अगर आप बिजली विभाग वाला BSPHCL की तैयारी कर रहे हैं तो इसको क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। इसको क्लिक करने के बाद वेदांत बैच चल रहा है, ठीक है, वेदांत बैच चल रहा है, कुछ हो चुका है तो कुछ रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगा, कुछ नए बैच अगर आते हैं तो। तो यहाँ पर जो है आप इसको बाय नाउ कर सकते हैं। बाय नाउ करने के बाद यहाँ पर आपसे कूपन कोड मांगेगा ताकि ये डिस्काउंट हो जाए। जैसे 1499 दिख रहा है, अगर कूपन कोड डाल दिए Y eight zero two, Y eight zero two डाल दिए, अप्लाई किए तो देख लीजिए 1300 में आ गया। तो 1300 में जो है आप इस कोर्स का मेंबरशिप क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं, है ना। इस कोर्स का मेंबरशिप आप ले सकते हैं और उसके पेड क्लासेस में पूरे डिटेल में आप पढ़ाई कर सकते हैं। पेड क्लास में पूरे डिटेल में आप पढ़ाई कर सकते हैं। और इसके बाद जो है कूपन कोड डालने के बाद अप्लाई करेंगे तब डिस्काउंट होगा, नहीं तो फिर नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ये Y802 ये कूपन कोड याद रखिए। और एक से ज़्यादा एग्जाम के लिए तैयारी अगर कर रहे हैं तो बिहार महापैक आपके लिए सुपर रहेगा। उसमें पूरे जो है कोई भी कोर्स आप लेते हैं, कोई भी कोर्स में सारे में आपको वैलिडिटी रहेगा, सब में आप कर पाएंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। मैप वर्क के थ्रू क्लास हम लोग अभी करेंगे, ज्योग्राफी ज़्यादा से ज़्यादा कर पाएंगे। चलिए thank you, thank you very much, okay bye.